हेलो दोस्तों, आने वाली वीडियो सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Job Bhandar को और साथ ही दबाएं इस बेल आइकन को। हेलो दोस्तों, एक बार फिर से हम आपके लिए एक बड़ी भर्ती की अपडेट लेकर आए हैं। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं City Manager Bharti 2020 के बारे में, जो कि BCECE Bihar Board के अंतर्गत होने जा रही है और इस भर्ती के लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो गया है। दोस्तों, यहाँ पर खाली पद है एक सौ तिरसठ, जिनके लिए सभी राज्यों से मेल फीमेल कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं और आवेदन करने के लिए अंतिम तिथि है सत्ताईस पाँच दो हज़ार बीस। जी हाँ दोस्तों, आप इस पोस्ट के लिए सत्ताईस पाँच दो हज़ार बीस तक ही आवेदन कर सकते हो और आपको यहाँ पर सैलरी मिलने वाली है चालीस हज़ार रुपये पर मंथ। दोस्तों, अगर आप इस पोस्ट के लिए इंटरेस्टेड हो और आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो अप्लाई करने से पहले आपको जानना होगा कि अप्लाई करने के लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होना ज़रूरी है, आपको यहाँ पर कितनी एप्लीकेशन फ़ी जमा करानी होगी और आपका सिलेक्शन किस बेस पर होने जा रहा है, आप इस भर्ती के लिए कैसे आवेदन कर सकते हो और कब से कब तक आवेदन कर सकते हो, जो कि ये पूरी डिटेल आगे इस वीडियो में मैं आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन के द्वारा स्टेप बाय स्टेप प्रोवाइड कराने जा रहा हूँ। तो दोस्तों, पूरी जानकारी के लिए बने रहिए इस वीडियो में हमारे साथ अंत तक। दोस्तों, ये आपके सामने मैंने इस भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन ओपन कर रखा है। इसके द्वारा मैं आपको इस भर्ती की पूरी जानकारी एक एक करके देने वाला हूँ। तो चलो शुरू कर लेते हैं बिना वक्त गवाए। यह भर्ती City Manager पोस्ट के लिए जारी की गई है और इस पोस्ट पर आपका selection online computer based test के द्वारा होने जा रहा है। दोस्तों, अगर बात की जाए वैकेंसी की तो यहाँ पर वैकेंसी एक सौ तिरसठ है। जी हाँ दोस्तों, एक सौ तिरसठ वैकेंसियों पर यह भर्ती होने जा रही है। अब बात कर लेते हैं कैटेगरी वाइज वैकेंसी के बारे में। You are category के लिए अड़तीस वैकेंसी, you are female के लिए इक्कीस, एस टी के लिए दो, एस टी फीमेल के लिए एक, एस सी के लिए उन्नीस, एस सी फीमेल के लिए नौ, ई बी सी के लिए बाईस, ई बी सी फीमेल के लिए दस, बी सी के लिए चौदह, बी सी फीमेल के लिए छः वैकेंसी, आर सी जी के लिए छः वैकेंसी, ई डब्ल्यू एस के लिए दस वैकेंसी और E S W, E W S female के लिए पाँच वैकेंसी, जो टोटल एक सौ तिरसठ वैकेंसी है। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कि अप्लाई करने के लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होना ज़रूरी है और आपको यहाँ पर कितनी सैलरी मिलने वाली है। इस पोस्ट पर अप्लाई करने के लिए एम बी ए या पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री या डिप्लोमा होना ज़रूरी है। दोस्तों, आपको यहाँ पर सैलरी मिलने वाली है चालीस हज़ार रुपये पर मंथ। दोस्तों, अब बढ़ते हैं आगे की ओर, यहाँ पर देख लेते हैं एज लिमिट के बारे में। अप्लाई करने के लिए कम से कम इक्कीस साल का होना ज़रूरी है और मैक्सिमम एज यहाँ पर कैटेगरी वाइज दे रखी है, जो इस प्रकार है। अनरिजर्व्ड कैटेगरी मेल के लिए सैंतीस साल, बैकग्राउंड क्लास के लिए मेल फीमेल के लिए चालीस साल का होना ज़रूरी है, अनरिजर्व्ड फीमेल के लिए चालीस साल और S C S T male female candidate के लिए बयालीस साल मैक्सिमम एज दे रखी है। दोस्तों, यहाँ पर अगर बात की जाए एज रिलैक्सेशन के बारे में तो उसकी डिटेल आप यहाँ से कम्प्लीटली चेकआउट कर सकते हो। दोस्तों, इस पोस्ट पर आवेदन करने के लिए इंडियन सिटीजन होना ज़रूरी है। जी हाँ दोस्तों, जो कैंडिडेट इंडियन सिटीजन है, जो इंडिया से बिलोंग करते हैं, वही कैंडिडेट इस पोस्ट के लिए आवेदन कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कि आप इसके लिए कैसे अप्लाई कर सकते हो, अप्लाइंग प्रोसेस के बारे में और एप्लीकेशन फ़ी के बारे में यहाँ पर कंप्लीट डिटेल दे रखी है। यहाँ से आपको मैं इस प्रोसेस के बारे में complete detail step by step provide कराने जा रहा हूँ। दोस्तों, स्टेप वन में आपको रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना है, स्टेप टू में आपको बेसिक डिटेल प्रोवाइड करानी है, स्टेप थ्री में आप एजुकेशन क्वालिफिकेशन से रिलेटेड डिटेल अपनी फिलअप कर सकते हो और स्टेप फोर में आपको वर्क एक्सपीरियंस डाल देना है। स्टेप फाइव में आपको फ़ोटो, सिग्नेचर और डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं। स्टेप सिक्स में आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म का प्रीव्यू चेक कर सकते हो। स्टेप सेवन में आपको एप्लीकेशन फ़ी जरा जमा करानी है, जो कि है U R, S C, S T, E B C, B C और डी क्यों कैटेगरी कैंडिडेट के लिए। जी हाँ दोस्तों, इन कैटेगरी कैंडिडेट को यहाँ पर दो हज़ार दो सौ रुपये जमा कराने हैं, जो कि बैंक चलान द्वारा और ऑनलाइन मोड द्वारा जमा किए जा सकते हैं। ऑनलाइन मोड के द्वारा आप क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या नेट बैंकिंग के द्वारा एप्लीकेशन फ़ी जमा करा सकते हैं। दोस्तों, स्टेप एट में आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट आउट ले सकते हो। यहाँ पर आपका एप्लीकेशन फ़ी फॉर्म कंप्लीट हो जाता है। दोस्तों, यहाँ से आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट आउट या अपने एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हो। अब बात कर लेते हैं कि आप इस पोस्ट के लिए कब से कब तक आवेदन कर सकते हो। अप्लाई करने के लिए और एप्लीकेशन फ़ी जमा कराने के लिए स्टार्टिंग डेट है अट्ठाईस चार दो हज़ार बीस और आवेदन कराने के लिए लास्ट डेट है सत्ताईस पाँच दो हज़ार बीस। चलान डाउनलोड करने के लिए लास्ट डेट है पच्चीस पाँच दो हज़ार बीस। एप्लीकेशन फ़ी जमा कराने के लिए या आप चलान द्वारा या डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग के द्वारा किसी भी तरह से आप एप्लीकेशन फ़ी जमा करा रहे हो तो उसके लिए लास्ट डेट है सत्ताईस पाँच दो हज़ार बीस। और आप एप्लीकेशन फॉर्म ऑनलाइन एडिट कर सकते हो उनतीस पाँच दो हज़ार बीस से तीन छः दो हज़ार बीस तक। अगर बात की जाए सीबीटी डेट के बारे में तो अभी तक वो रिलीज़ नहीं हुई है। सीबीटी डेट के बारे में आप ऑफिशियल वेबसाइट को भी रेगुलरली चेक कर सकते हो, क्योंकि ऑफिशियल वेबसाइट पर सीबीटी डेट की अपडेट आने वाली है। दोस्तों, ये थी इस भर्ती की पूरी जानकारी। अगर अब भी आपको और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हो। इस नोटिफिकेशन का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ से आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके इस भर्ती की पूरी जानकारी आसानी से चेकआउट कर सकते हो और फिर उसके बाद इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों, अगर यह वीडियो आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि आगे भी हम आपके लिए ऐसी बड़ी भर्ती की अपडेट लेकर आने वाले हैं।